Alright guys, welcome back everyone. And यहाँ पे हम वापस आ चुके हैं। एंड यहाँ पे जो हम एक्सरसाइज का पोर्शन करने वाले हैं, speaking, dictation and writing. Speaking पहले देखते हैं, using some of the expressions given above in exercise third, ठीक है ना। एक्सरसाइज थर्ड के अंदर जो आपको एक्सप्रेशंस ऊपर दे रखी है, talk about an incident when you were very scared, ठीक है ना। आप एक इंसिडेंट के बारे में बात करो जब आप जो है बहुत ज़्यादा डरे हुए थे। You may have a competition to decide whose story was the most frightening, ठीक है ना। आप जो थे आपस में कंपटीशन करेंगे कि आप में से किसकी स्टोरी जो है ज़्यादा फ्राइटनिंग होगी। जहाँ पे जो एक्सरसाइज का थर्ड पार्ट है, ठीक है, इस वाले पार्ट का वर्ड कह रहा है कि ये वाले जो वर्ड्स हैं, ठीक है ना, ये वाले जो हैं इन वर्डों का आपको इस्तेमाल करना है। एंड देन अपनी अपनी स्टोरी जो है एक दूसरे को बतानी है कि आप किस तरह से जो है कोई इंसिडेंट हुआ जब आप बहुत डरे हुए थे। तो ये एक स्पीकिंग की एक्सरसाइज है जिसमें आप क्लास के अंदर डिस्कशन होगी, ठीक है। यहाँ पे तो ये जो है आप क्लास के अंदर डिस्कशन करेंगे एंड स्पीकिंग को लिखने की यहाँ पे ज़रूरत नहीं होती, जस्ट आपको समझना होता है कि इसमें करना मुझे क्या है। देन है डिक्टेशन। डिक्टेशन का मतलब होता है इमला बोलना, जब हम किसी को डिक्टेट करते हैं एंड बच्चे उसको लिखते हैं, ठीक है ना, वही डिक्टेशन यहाँ पे दे रखी है। The following paragraph is about an is about the Indian cobra. ये जो नीचे दिया गया पैराग्राफ है ये इंडियन कोबरा के बारे में है। रीड इट ट्वाइस, इसको दो बार पढ़ो एंड क्लोज योर बुक, और फिर अपनी किताब को बंद कर दो। Your teacher will then dictate the paragraph to you. उसके बाद तुम्हारा टीचर जो है तुम्हें ये पैराग्राफ डिक्टेट करेगा। Write it down with appropriate punctuation marks, ठीक है ना। आपको अप्रोप्रिएट पंक्चुएशन मार्क्स के साथ जो है आपने लिखना है। पंक्चुएशन मार्क्स का मतलब है जहाँ पे कामा है, जहाँ पे कैपिटल है, जहाँ पे फुल स्टॉप है, जहाँ पे जो है ये सेमी कॉलन है, ये सभी चीज़ें आपको लिखनी है, ठीक है। तो ये जो है साथ में आपको जो है टीचर डिक्टेट करेगा, दो बार पहले आपको पढ़ना है, फिर टीचर जहाँ से जहाँ तक आपको डिक्टेट करेगा, ठीक है, आपको वो लिखना है, फिर बाद में आपकी चेकिंग होगी, ठीक है। तो ये था डिक्टेशन का पोर्शन ना। उसके बाद आपका लास्ट है राइटिंग का पोर्शन, ठीक है। राइटिंग का पहला क्वेश्चन है ट्राई टू रीराइट। ये वाला मोस्ट इंपॉर्टेंट पोर्शन होता है आपका राइटिंग का, स्पेशली इससे जो है आपका स्किल जो है राइटिंग का बढ़ता है इंग्लिश में। Try to rewrite the story about its humour, ठीक है ना। आज ये जो स्टोरी है, ठीक है ना, मजाकिया स्टोरी जो है, आ, इसमें से जो मजाकिया एंगल है, ह्यूमर एंगल है, ये आपको किट कर देना है एंड इस स्टोरी को फिर से लिखना है। ऊपर जो snake mirror and the snake जो स्टोरी है इसको फिर से लिखना है। Merely as a frightening incident, सिर्फ आपको लिखना है डरावना इंसिडेंट, जिसमें मजाक हंसी वाली बात आपको नहीं लिखनी। What details are parts of the story would you leave out, ठीक है ना, कौन सी जो पार्ट हैं स्टोरी के या डिटेल्स हैं जो आप स्टोरी के छोड़ देंगे। तो इस वाले को आप प्रैक्टिस करेंगे। फॉर दैट डिक्टेशन वाला आप खुद करते हैं, ठीक है। देन रीराइट वाला जो है, हाँ जस्ट ये वाला भी जो है आप जो है बीच में जहाँ जहाँ पे जोक है वो आप खुद जो है स्किप कर देंगे, ठीक है ना। आ, ये वाला आप खुद अटेम्प्ट करेंगे एंड जो जो पार्ट आपको जो है बीच में कॉमेडी वाला लगेगा, हंसने वाला लगेगा, आप उसको छोड़ देंगे, इस स्टोरी को फिर से लिखेंगे, ठीक है। Read the description given alongside this sketch from a photograph in a newspaper. एक न्यूज़पेपर के अंदर एक जो फोटोग्राफ है, ये वाली जो स्केच है वहाँ पे देखने को जहाँ पे मिली, यही जहाँ पे इसने डाल दिया है। टाइम्स ऑफ इंडिया ने ये जो है इस डेट को फोर्थ सितंबर 1999 के अंदर ये जो है पब्लिश किया है। Make up story about what the monkey is thinking. आपको जो है एक स्टोरी बनानी है कि मंकी जो है क्या सोच रही है। बेसिकली इस थीम पे जो है आपके जो फाइनल टर्म का एग्जाम होता है उसमें क्वेश्चंस आपको देखने को मिलते हैं। इस तरह से इमेज होती है, देन आपको उस पर स्टोरी लिखनी होती है। Make up story about what the monkey is thinking. आपको एक स्टोरी बनानी है कि मंकी जो है क्या सोच रही है और why it is looking into the mirror, ये जो है इस शीशे के अंदर क्यों देख रही है। Write a paragraph about it. आपको इस पे जो है एक पैराग्राफ लिखना है। एंड यहाँ पे कुछ हिंट दे रखे हैं, the fairest of them all, a monkey preens itself using a piece of mirror in Delhi Ridge. To preen oneself means to spend a lot of time making oneself look attractive and then admiring one's appearing. The word is used in, in disapproval. ठीक है ना। प्रीन का मतलब होता है जब आप प्रीन करते हैं मतलब कि आप कंटिन्यूसली शीशे के अंदर खुद की शक्ल देख रहे हैं एंड आपको अच्छा, अपने आप को अच्छा बनाने के लिए जो है कभी इस साइड में स्टाइल कर रहे हैं, कभी उस स्टाइल में स्टाइल कर रहे हैं। तो यहाँ पे एक इमेज ली गई है दिल्ली के अंदर, ये जो है एक मंकी है जो अपने इमेज को देख रही है, अपने फ़ोटो को देख रही है। तो इसी पे आपको एक स्टोरी जो है लिखनी है, ठीक है। The fairest of them all, ठीक है ना, आ, सबसे जो अच्छा देखने वाला जो है, आ, ठीक है ना, जब शीशे के अंदर कोई खुद को देखता है तो वो खुद को सबसे अच्छा पाता है। तो यही स्टोरी आपको बिल्ड करनी है, the fairest of them all, जहाँ से जहाँ तक जो है आप इसको लिखेंगे, ठीक है ना। ये वाली जो है यहाँ पे आपको लिखी हुई मिल रही है, ठीक है। देन इसके साथ ही नेक्स्ट पोर्शन है आपका ट्रांसलेशन का, ठीक है। तो ये वाला आपका हो गया जहाँ तक आप इसको मेंशन करेंगे। उसके बाद ट्रांसलेशन का आपका पोर्शन है। The text you read in the trans is a translation of a story by a well known Malayalam writer Vaikom Muhammad Basheer. एक मलयालम राइटर है, ठीक है ना, उसने अपनी लैंग्वेज मलयालम में ये लिखी हुई थी, तो वहाँ से जो चेंज की गई है ये इंग्लिश में, जो ऊपर आपने स्टोरी पढ़ी ये इंग्लिश में वहाँ से चेंज करके लिखी गई है। In translating a story from one language to another, a translator must keep the content intact. जब एक स्टोरी जो है एक लैंग्वेज से दूसरी लैंग्वेज में ट्रांसलेट की जाती है तो जो ट्रांसलेटर होता है ज़रूरी उसको जो कंटेंट होता है स्टोरी का वो इंटैक्ट रखना होता है। However, the language and the style differ in different translations of the same text. जबकि जो लैंग्वेज होती है और जो स्टाइल होता है डिफरेंट ट्रांसलेशंस का वो डिफरेंट कंटेक्स्ट के अंदर जो है in different translation of same text, ठीक है ना। जो लैंग्वेज और स्टाइल जो होती है वो डिफर हो जाता है मगर मीनिंग सेम रहती है, ठीक है। However, two translations of the opening paragraphs of a novel by the Japanese writer Haruki Murakami, uh, read them and answer the questions given below, ठीक है ना। यहाँ पे दो ट्रांसलेशंस आपको दे रखी है, ठीक है ना, एक जापानीज नावल की, ठीक है ना, राइटर इसकी है, ठीक है ना। Read them and answer the questions given below, आपको इसको रीड करना है एंड देन नीचे जो है आंसर करने। यह है आपका पहला पैराग्राफ, यह है आपका दूसरा, ठीक है। Compare the two translations on the basis of the following points, ठीक है ना। नीचे जो दिए गए पॉइंट्स हैं उन पे आपको जो है इसको जो क्या करना है, इन ट्रांसलेशंस को कंपेयर करना है। The tense of narration, past and present tense, जो है टेंस किस यूज हुआ है, पास्ट टेंस है कि प्रेजेंट टेंस है। शॉर्ट एंड कंप्लीट सेंटेंसेस, ठीक है ना, जो दूसरा कंपैरिजन देखना है आपको, सेंटेंस की लेंथ जो तीसरी चीज़ है देखनी है। Which of these translation do you like, give reasons for your choice, इनमें से कौन सा जो ट्रांसलेशन है तुम्हें पसंद है, आपको उसका जो है रीजंस देना होगा। तो ये दे रखा है, तो टेंस की देखेंगे आप, जो ट्रांसलेशन ए है उसके अंदर आप देखेंगे नरेशन पास्ट टेंस में हुई है, ट्रांसलेशन बी के अंदर जो है नरेशन आपकी सिंपल प्रेजेंट टेंस में हुई है। अब दूसरा जो फैक्टर हमें देखना था शॉर्ट एंड कंप्लीट टेंसेस वाला, पहला हमने देखा टेंस ऑफ नरेशन वाला फैक्टर, ठीक है ना, दूसरा है शॉर्ट एंड कंप्लीट सेंटेंसेस, ठीक वाला फैक्टर। जो ट्रांसलेशन ए है उसके अंदर आपको long are long and there are no incomplete sentences, जहाँ पे पहले में आपको कंप्लीट सेंटेंसेस मिलते हैं। जो ट्रांसलेशन बी है इसमें शॉर्ट और इनकम्प्लीट सेंटेंसेस का यूज हुआ है, ठीक है ना। देन तीसरा कंपैरिजन जो हमें करना था वो सेंटेंस की लेंथ देखनी थी, तो लेंथ ऑफ सेंटेंसेस की देखेंगे, ट्रांसलेशन जो ए है उसके अंदर लंबे सेंटेंसेस लिखे हैं एज कंपेयर टू ट्रांसलेशन जो बी है, ठीक है ना। I like translation B more in comparison to translation A, मुझे जो है ट्रांसलेशन बी ज़्यादा पसंद है in comparison to translation A. This is because translation B is in the present tense, ये इसलिए कि ट्रांसलेशन बी जो है प्रेजेंट टेंस में है, and thus gives a sense of immediacy, इसलिए जो है हमें ये चीज़ जो है जल्द हुई है इसकी जो है सेंस होता है। It also gives a clearer understanding to the reader, sentences are crisp and short, जो सेंटेंसेस हैं वो क्लियर और शॉर्ट हैं, ठीक है। इसके साथ ही आ, ये जो हमारा चैप्टर है इन टोटल ख़त्म हो जाता है। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के साथ। तो टिल देन मेक श्योर आप चैनल को सब्सक्राइब करें, दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। We will be meeting again, till then enjoy.